इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर IGNOU में आपने एडमिशन लिया है जनवरी 2024 सेशन में तो IGNOU का जो ID card रहता है ये आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। ID card को डाउनलोड करने के लिए आपको इस वाले पेज पर आना होगा, इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है और यहाँ पर आप आएंगे और नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको एडमिशन से रिलेटेड सभी जानकारी हिंदी में देखने को मिल जाएगा, इसको आप पढ़ सकते हैं। और यहाँ पर आपको मिल जाएगा एडमिशन पोर्टल लिंक। अगर आपने ओडीएल प्रोग्राम में एडमिशन लिया है तो आप इस वाले लिंक पर क्लिक करेंगे और अगर आपने ऑनलाइन प्रोग्राम में एडमिशन लिया है तो आप इस वाले लिंक पर क्लिक करेंगे। जैसे कि मैं इस पर क्लिक करता हूँ, इस तरीके से ये ओपन हो जाएगा। ID card को डाउनलोड करने के लिए आपको अपने अकाउंट में लॉगिन करना होगा, जिसके लिए जो आपका यूजर नेम है वो आप यहाँ पर डालेंगे और जो आपका पासवर्ड है वो आप यहाँ पर डालेंगे और एक ऐसा कैप्चा कोड आएगा जिसे आप यहाँ पर सेम टू सेम लिखेंगे और लॉगिन पर क्लिक करेंगे। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको मिल जाएगा my application, इस पर आप क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर आपको एप्लीकेशन का पूरा समरी दिखाया जाता है। सबसे पहले आपका कंट्रोल नंबर आ जाता है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। सिक्योरिटी के लिए मैंने यहाँ पर कुछ चीजों को ब्लर कर दिया है। और जब आपका एडमिशन कंफर्म हो जाता है तो यहाँ पर आपको इनरोलमेंट नंबर का ऑप्शन देखने को मिलेगा और अगर आपका एडमिशन कंफर्म नहीं होता है तो ये जो इनरोलमेंट नंबर का ऑप्शन है ये आपको यहाँ पर नहीं दिखेगा। और यहाँ पर आपको मिल जाएगा Admission status. जब IGNOU में आपका एडमिशन कंफर्म हो जाता है उसके बाद ही जो ID card है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। वैसे आपका एडमिशन कितने दिनों में कंफर्म होता है, एडमिशन कंफर्मेशन में आपको क्या क्या प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है और उसका क्या समाधान है, ज्यादा जानकारी के लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं। इसमें मैंने पूरा डिटेल में बता रखा है। इस वीडियो का लिंक मैंने नीचे दे रखा है। और ध्यान रखिए यहाँ पर Admission status में अगर फ्रेश एप्लीकेशन दिखाया जाता है तो आपको इंतजार करना है, जो आपका एडमिशन है वो कंफर्म हो जाएगा। और वहीं बात करें कि आपका एडमिशन कितने दिनों में कंफर्म होता है तो इसमें नॉर्मली जो है पंद्रह से बीस दिनों का समय लग जाता है। और अगर डॉक्यूमेंट में कुछ दिक्कत आता है, अगर कोई डॉक्यूमेंट आपको दोबारा से अपलोड करने के लिए बताया जाता है तो ऐसे में एडमिशन कंफर्मेशन में ज्यादा समय भी लग जाता है। एडमिशन कंफर्म होने के बाद यहाँ पर आपको ID card download करने का ऑप्शन मिल जाएगा ग्रीन कलर में। यहाँ डाउनलोड वाले पर क्लिक करेंगे तो ये इस तरीके से ओपन होगा और जो आपका ID card है उस पर एक पासवर्ड लगा हुआ रहता है और पासवर्ड यहाँ पर भी बताया गया है कि जो आपका इनरोलमेंट नंबर रहता है वही रहता है पासवर्ड। तो यहाँ पर ये इनरोलमेंट नंबर दिया गया, इसको आप कॉपी कर लीजिए और यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। फिर आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो जो आपका ID card है वो इस तरीके से ओपन होकर के आ जाएगा। इसको आप प्रिंट करवा सकते हैं और लेमिनेट करवा करके रख सकते हैं। IGNOU में आपका ID card आ जाता है, इनरोलमेंट नंबर आ जाता है, तो इसका मतलब ये है कि आप IGNOU के स्टूडेंट बन चुके हैं। अब जब आप एग्जाम देने के लिए जाएंगे या फिर स्टडी सेंटर पर प्रैक्टिकल देने के लिए जाएंगे या फिर असाइनमेंट सबमिट करने के लिए जाएंगे तो ये जो ID card रहता है यही आपको दिखाना होगा, उसके बाद ही आपको एंट्री दिया जाएगा।
और आप में से कुछ स्टूडेंट का ये रहता है कि क्या इसको अटेस्टेड करवाना होगा, तो इसका आंसर है नहीं। यहाँ पर पहले से ही रजिस्ट्रार के सिग्नेचर होकर के आते हैं, यानी कि ये ऑलरेडी अटेस्टेड होकर के आता है, तो आपको कहीं से अटेस्टेड करवाने की जरूरत नहीं पड़ती है। बस आप डाउनलोड कर लीजिए, प्रिंट आउट निकलवा लीजिए और लेमिनेट करवा करके आप रख सकते हैं और आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं सिर्फ IGNOU की सुविधाओं का लाभ लेने के लिए। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। और साथ ही साथ आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।